स्वागत आप देख रहें कहानी कुर्सीकी और मैं हूँ सौरव शर्मा आपके साथ कहानी कुर्सीकी में आज एक बार फिर चुरावी राज्यों की बात करेंगे शुरवात राजिस्थान से जहां प्रधान मंत्री का धुमाधार प्रशार जारी है आज तीन समाएं और जैपूर में शाम को एक बड़ा रोट्शो करने के योजना है की तयारी है और आज साथ ही आपको बता दें राजिस्थान के लिए कॉंग्रेस पार्टी नी आज अपना घोशना पत्र जारी किया है इससे पहले कॉंग्रेस की तरफ से साथ गारंटियां वो जारी की गई थी डेड़ करोड से जादा लोगों को गारंटी कार्ड भी कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से बाटे गए है लेकिन आज विशेश तरफ पर इस घोशना पत्र में कुछ प्रमुक बातों का एलान किया गया जैसे चार लाख डॉकरियां दी जाएंगी अगर सत्ता में दोबारा कॉंग्रेस पार्टी आती है तो जाती कर जनगरना की बात हर राज्य में जाकर के कॉंग्रेस पार्टी करती है राहुल गांधी करते है इसको घोशना पत्र में शामिल किया गया है जीते तो जाती जनगरना होगी इसके अलाबा जो गैरेंटिया है उसमें 500 रुपे में सिलेंडर महिलाओं को महिला प्रमुखों को जो परिवार की है दसजार रुपे सालाना दो रुपे किलो गोबर खरीद खरीदा जाएगा चातनों को लैप्टॉप दिया जाएगा ये तमाम बातें पहले ही थी लेकिन आज हम बात करेंगे राजिस्थान मद्रप्रतेश और 36 इन तीन राज्यों के अंदर जैसे पत्रकारों का अनुमान ह होता है, क्या होने जा रहा चुनां में, आम जन्ता का अनुमान होता है, ऐसे ही 60 बाजार का भी एक अनुमान होता है। आप कहेंगे सट्टा बाजार की बात हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि सट्टा बाजार के लोग भी बड़ी बारीकी से चुनावों को देखते हैं, बढ़ते हैं और उसके हिसाब से अपना अनुमान लगाते हैं। कि इस दुनिया की अंदर क्या चल रहा है? उस दुनिया के लोग क्या मान रहे हैं? कि आकर इंचुनावों में कौन जीत सकता है? किस की हार हो सकती है? किसे बाते हम आपको क्या परट बादेश्ण कहिंए है बीजेपी और कॉंग्रिस इनकी इंटर्नल असेस्मेंट क्या है इनका अपना अनुमान क्या है क्योंकि ये पार्टियां भी लगातार फीडबैक लेती हैं अपने कारेकरताओं के जरीए सर्वे भी कराती है उससे इनको पता चलता है कि आकिर महौल क्या है इनके पक्ष में है या नहीं है और है तो कितना है तो दोनों पैमानों पर क्या स्थिती बंती दिखाई दे रही है बीजेपी कॉंग्रिस दोनों की इन तीनों राज्यों बेक्षास करके आज हम ये आपको बताएंगे हमारे साथ स्टूडियो में कहानी कुर्सी की में जोड़ रहे इस वक्त हमारे साथ तो आईए शुरवात हम पहले अंपी 36 गर्ड की बात कर लेते हैं चुनाओ तो महाँ पूरा हो चुका है अब अनुराग के पास चलते हैं अनुराग पता लगा पाए आप कि आखिर सटा बजार क्या कह रहा है मद्द्र प्रतेश और 36 गर्ड के लिए इस वक्त हमान वो लोग भी लगा लेते हैं और मेरे पास जो जानकारी दोबई और मुंबई के जो सटा बाजार हैं उन्होंनों जो रेट फिक्स की हैं उसके मताबिक जिसको इंडिया टीवी अंडोस नहीं करता है लेकिन जो आखिले उन्होंने अभी तक सामने आये हैं उ वहीं बीडे पीप के लिए ये जो आखिले हैं ये जरूर चौकाने वाले हैं निराश करने वाले होंगे ये 106 से 109 सीटें 60 बजार ये आखिलन दे रहा है तकरीबन सवा रुपे या अगर आप सो रुपे लगाते हैं तो उस पे सवा रुपे आपको एक रुपे पे सवा रुपे मिलेगा चातिस गड़ के अगर आखिलों की बात करें तो दोबई और मुंबई के जो सटा बजार है तकरीबन सेम ही आखिला दे रहा है पचास में से बावन सीटें कॉंग्रेस को दे रहा है पचासी पैसा भाव तै किया है और 37 से 49 जो है सीट्स या आपको बीडे इंगलेंड से जो बैटिंग एप होते हैं सबसे चोकाने की बात यह है कि अकेले दोबई और मुंबई का सटा बजार ही इसमें गेम प्ले नहीं कर रहा है अपनी राय दे रहा है साटोरियों को आकरशित कर रहा है जो रायस्थान के फलोदा बाजार है वहां का भी है और 80 पैसे के भाव के हिसाब से कॉंग्रेस को दी है 108 से 112 सीट है एक रुपे भाव के हिसाब से मद्दपरदेश में बीजेपी को दी है यानि चाहे इंगलेंड के बैटिंग एप की बात हो या जो सटोरी जिस तरीके की बाते आपस पे करते हैं और उती के आधार पर जो सटा सटा बाजार जो पूरी तरीके से अवैरनिक होता है उनमें जो भाव चल रहा है कम से कम सटोरी अपने आकलन के हिसाब से कॉंग्रेस को बढ़त दिखाते दिखाई दे रहे हैं कम से कम इन दो जगा 36 गड़ और रायस्थान में जी सौरा यह अनुमान है सटा बाजार का जो फलावदी का सटा बाजार MP 36 गड़ रायस्थान बंपर जीत तीनों राज्यों में उन्होंने प्रडिट की ते और यह भी लिखा था फलावदी का सटा बाजार कभी गलत नहीं हुआ पहले तो हम आप से कहना चाहते हैं सटा बाजार से दूर रही है लत है आदत हो जाती है इसकी नुकसान कर लेते हैं लोग अपना इससे बिल्कुल आप दूर रही है हम इस इन आकड़ों को एंडोर्स बिल्कुल नहीं कर रहा है लेकिन ठीक है हकीकत है वह जैसा मैंने का ए जो 63 जबार बार बात करते हैं राज़्तान का ऐसा नहीं कि वो गलत नहीं होता है Josha गारे लेकिन यहां तक हम 36 गड़ की बात कहरें तो सारे सर्वे जातर जो एक्सपर्टस हैं वो यही कहरें कि 36 गड़ में कॉंग्रेस आगे है तो वो भी उसकी बात है रहा अगर हम मद्रपदेश की बात करेंगे तो मद्रपदेश में मैं खुद कहा रहा हूँ कि दोनों की काटे की टक्कर है थोड़ा सा आगे पीछे जो 60 बाजार है वो भी प्रडिक्शन कर रहा है देखे ये बात है कि जनता के स्ता है वोट करती है और ये भी हमें धिहान रखना चाहिए कि चुनावों में जो जनता है जो काडर है उसके basis में चुनाव नहीं लड़ा जाधा जीता जाता है जो जनता फैंस पे जो नीटरल जनता है जो के मुद्दों के आधार पर या कैंडिडेट्स के आधार पर वोट देती है वो जन्रता जो है आपको चुनाव जीताती या हराती है फिर भी आपको यह जो common perception है उसके आसपास दिखाई दे रहे हैं मद्यपदेश और 36 गड़का दिखाई दे रहे हैं उसमें कोई ऐसा खेल करने वाला नहीं होगा और मैं तो शेयर बाजार में भी बहुत लंबे समय तक उसके चैनल मेंने काम किया है तो मुझे पता है कि एक होता है जो तिजड़िया होता है एक होता है जो मदड़िया होता है तो ये वाला खेल करके भी लुक पैसे जीते हैं जिसे शेर गिरा के भी जीते हैं तो कौन सा खेल होगा लेकिन मद्ध प्रदेश में क्या हुआ है हमारे यह जब आम बहुत लद जाता है आम के पेड़ पे खूब बढ़िया से आम हो गया तो आधे आत का डंडा होता है तो उसको लबेदा बोलते हैं तो उसको जोर से मारिये हम लोग क्या कहते हैं कि आई आम यह जाई लबेदा यह आम आएगा यह चलो डंडा भी चला गया मध्य प्रदेश में भारती जनता पार्टी ने आम तो गिरा लिया है अच्छा अब लबेदा फंस गया है या वो आया है दुबारा मारने के लिए जो रणी थी भारती जनता पार्टी ने चली थी कि बड़े बड़े लोगों को एक एक विधान सभा सीट पे लड़ाओ कई बड़े नेता उसी में से हारते भी दिख रहे हैं अब चुकी मतदान भी हो चुका है सब कुछ हो चुका है कई बड़े नेता और वो हो सकता है कि चौकाने वाले जो नाम है वो हार जाए लेकिन मध्य प्रदेश में भारती जनता पार्टी बेहतर इस्थिती में है चु बढ़ी है और वही सट्टा वाला मामला जिस सट्टा बजार की बात कर रहे हैं तो उस सट्टे के आधार पर कुछ लोगों का जो कहें कि दाओं लगाना था वो पल्टा है बगेल जी की हो जैसे लेकिन फिर भी भूपेश बगेल इस सब के बावजूद अभी वहां जिसको कह कि में सट्टा बाजार गलत होगा 36 अनुमान आपका ठीक ठीक लगाई लगता आपको जी समीर जी में तीन सट्टा बाजार के और आपके हां जिक्र कर देता हूं कनाडा का एक बैटिंग है थाइलेंड और मौरिशस इन तीन के बैटिंग और सट्टा बाजार के जो बड़ कि इन तीन बैटिंग एप जो बड़े हैं जो बहुत ध्यान से भारत के राज्यूती को और भारत में अनुमाली गतियद्यू पर पैसा लगाने वाजी लोग है उन तीनों एप ने दोनों जगे भारतियनता पार्टी की सरकार बनाने का जुकर किया है 36 गड़ में भी और का मदापदेश में और 36 गड़ में भी तो मुझे असा लगता है कि मदापदेश को लेके तो इमारे साञारा कर्शा जो है कं डिचाट खोटर्ग के रहे है कि वोटिंग जो भी है वो बहुत आश्य जनक मद्दान हुआ है इस बार और हो सकता है कि भारते अंता पार्टी इससे ज़्यादा सीटे कॉंग्रस से लेकर चलिया यह भी एक संभावना बन सकती है दिविंद रेक बर्दार राजिस्थान का भी क्या हल बता रहे हैं सटोरी है वो जान लेते हैं फिर मैं आता हूँ आपके पास मनीश हमारे साथ जुड़े हैं जैपूर से राजिस्थान को लेकर के यह सट्टा बाजार की दुनिया की लोग क्या कह रहे हैं मनीश देखे राजस्तान का फलोधी सटा है और इसका जो आंकलन चल रहा है जो देर रात का जो अपडेट है वो मैं आपको बताता हूं कि भाजपा 117 से 120 कॉंग्रिस सरसट से 79 और जो अन्य है वो 16 से 18 और इंटरिस्टिंग बात ये है सौरब की जो मैं एक दो लोगों से बाचीत किया हूं जो तमाम लोग कह रहे हैं कि ये अचानक से पिछले एक हफते से ये सीटो का जो ग्राफ है इस्पेशली फलोधी सटोरियो के बीट में वो बढ़ रहा है पधानमंती नरिंदर मोदी की सभाओं और दोरों की वज़े से दूसरी बात ही कि राजस्तान में भाजप जाता है फिर भी सटोरियो का आंकलन है लेकिन सटोरियो के बीच में सबसे बड़ी चर्चा इसी बात की है कि अभी तक के जो आंकडे हैं डे वाई डे वो बढ़ते सिर्फ इसलिए जा रहे हैं कि पधानमंती नरिंदर मोदी की जो ताबर तोड सभाय हो रही है तो देर रा ठी थी और अचानक से अब भाव लगातार बढ़ता चला जा रहा है और जो 120-125 ये इसके बीच में जो ये पूरा आंकला दे भी रहें आम जन्ता के बीच में भी एक यही बात सामने निकल के आ है कि सवा सो सवा सौ सो प्लस सवा सो इस तरीके की लेकिन फलोदी सटा बजार में सकते ज़्यादा उसकता इसी बात की कि प्रधान मंति ननिनर मोदी की सभाओं के दौर की वजह से बीजेपी का जो ग्राफ है वो बढ़ता जा रहा है और इसमें जो भाव है वो बीजेपी में 30 से 40 पैसे का भाव है और कॉंग्रेस का जो है 2 से 2.5 रुपए का भाव है य आखरी के आखरी हफते में जो है उसकी उसको बहुत जो दिया गया है और उसकी वज़े से भाजपा को बड़ी उमीद है वही बात बनीज बता रहे है और बिलकुत सवराबो ये बीजेपी की रेड़नी टीवी थी कि फाइनल स्टेज में जाकर टॉप गयर लगाना जिसे क पाम किया जाया और पहले मद्यपदेश चर्टिस गड़ पर उन्हों का फोकस था उसमें मद्यपदेश पर ज्यादा फोकस था जब वहां से चुनाव संपन हो गया सत्रा को तो उसके बाद का जो समय रखा गया था और रास्तान के लिए और अब दिख रहा है कि उसका असर ग्राउंड पर भी उस तरह का फिड़बेक आना शुरू हुआ है ऐसे में जो सर्टोरियों की जो आकड़े हैं सौरप उस पे लगभग आप निशिंत हो सकते हैं कि रास्तान में जो फिगर आएगा वो कुछ दुचार सीट आगे पीछे हो सकते हैं लेकि इसी कदर आने वा हुआ था पार्टी का कोई भी ऐसा नेता चाहिए दिल्ली में बैठा हो या मद्यपरदेश का बैठा हो आप उसे बातचीत के जिए आपको यह समझ में आएगा कि पचास से साथ सीटों पर सिमटने वाली है उसके बाद धीरे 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 हमिशाने काम करना शुरू क अलग अलग रणीति एक्तियार किये गए दिल्ली से नेता वहां पे गया सबने कमान समाली वह इजाफा होना शुरू हुआ और आखिर में चुनाओ होते होते उसमें इजाफा ऐसा हो गया कि एक मैसेज जा रहा है कि हां नेक टूनेक फाइट आपने कर ली लेकिन अभी भी मद्यप्रदेश में बीजेपी की उम्मीदें उस रहसमें चाभी पे है कि महिला जो वोटर्स हैं उस महिला वोटर्स में बहुतायत ने उनको दिया है बहुमत से नहीं बहुतायत होना ज़रूरी होगा क्योंकि जो वोकल वोटर है मद्यप्रदेश में जिससे बाचीत करके आप समझ सकते हैं उसमें आपको दिखेगा कि वो जुकाओ कॉंगेस के तरफ है और उसकी पीछे वज़य ऐसा नहीं था कि कॉंगेस पार्टी को लाना चाहते हैं या कमल नात में उनको कोई चार्म दिख रहा है वो एक ठक गया श्रीवास सिंग चुहान को देखते देखते एक बाद बदल लेते हैं यह अलग बात है कि हो सकता है एक छे मिने बाद उनको अपसोस हो लेकिन वो एक वोकल आपको सेंटिमेंट ऐसा नजर आएगा महिला वोटरस के पता नहीं कि उन्होंने क्या किया है अगर उन्होंने दो तीहाई बहुमत का आकड़ा दिया है बीज ने दिया तो छत्तिस गड़ को लेकिह एक समीर जी ने बात बता ही है कि तीन अलग अलग जगाओं के सकते वादा पकाड़ जो यह जीद रहे हैं लेकिन इदर मुझे भी कई फोन आया और वो लगातार मुह फोन कर कह रहे हैं कि आप लगातार कहानी कुरसी की बोला है कि च अगर यह आकड़ा है आपके पास तो मनीश जी हाँ जी हाँ आपके पास तीनों के जो आकड़े हैं मेरे पास वो भी यही कह रहा है कि कॉंग्रेस 116 से 119 यह आकड़ा है और 36 गड़ का 50 से 52, 37 से 49 बीजेपी, तेलंगाना का 55 से 57 कॉंग्रेस, 54 से 56 बीरस, 4 से 6 बीजेपी और 6 से 8 AIMIA यह पूरा फलावदी का जो सटा बाजार है वो है और तिलंगाना में भी क्लोज हो गया बता रहे हैं मैं पहली बार जी ठीक, ठीक मनीश ठीक, यह लेकिन जो देवेंदर ने कहा कि 36 गार और MP में नीचे से उपर के तरफ बढ़ी बढ़ा बीजेपी का ग्राफ, राजस्थ उसे इस में पहीं भी क्लोज़ खान में बिजेपी ने जो वेसंदरा राजसिंधिया को शुरू में एक ऐसी प्रसिप्शन मैं कहूंगा जो लोगों के बीच में गई कहीं हाशिये पे हैं या उनको जो है भाव नहीं दिया जा रहा उनको आगे नहीं बढ़ा जा रहा, शा अगर मैं आपको बताई। महिलाओं के वोटों को भी अगर हम असेस कर लें तो मद्य परदेश की बात करते हैं। 2018 में लगभग 44 सीटें ऐसी थी जिसमें महिलाओं ने जादा वोट किया था पुरुषों से और इस बार 34 सीटें ऐसी हैं मद्यप्रदेश में जिसमें महिलाओं ने पुरुषों से जादा वोट किया तो ऐसे में महिलाएं बाहर आके वोट करी, ये तो सही बात है, लेकिन क्या महिलाएं बीजेपी के पक्ष में वोट करी, ये पार्टियों का परसेप्शन अपना-पना है, लेकिन मैंने आपको एक आंकडा दिया, उसके हिसाब से लेखे, 19 सीटें ऐसी थी, लगभग, 2018 के तो ये अलाइन होती हैं दोनों बाते, तो दोनों, मैं ये बोल रहा हूं कि ये कहना, कि महिलाएं ने एक पार्टी के पक्ष में वोट किया होगा, ये थोड़ा मुश्किया है, लेकिन बीजेपी का जो पूरा कैम्पेन रहा है, वो महिला सेंट्रिक रहा है, उनके जो जो ने स्कीम्स भी शुरू की, चाहे वो मध्यपदेश की लाड़ली बहना स्कीम है, वो भी महिलाओं को लुभाती है, महिलाओं के लिए काफी काम बीजेपी ने किया है, लेकिन अगर हम मध्यपदेश और रास्थान में जो टिक्तें दी गई हैं, अगर उसकी तरफ देंगे राहुल जी ने, एक आंकड़ा ये भी है कि 30 के करीब सीटें ऐसी थी जो बहुत क्लोज मारजिन से डिसाइड हुए थी, 2018 के चुराओं में, वहाँ पर खास तोर पर ये वोट जो है, और क्रूशल हो जाएगा दोनों पार्टियों के लिए, अनुराग हमारे साथ हैं, वो बहतर बता सकते हैं, क्या क्लोज मारजिन रहें, मैंने तो देखा एक सीट पर शायद सवासो बोटों का मारजिन ही मातर था, तो ऐसे ये दो तीन दर्जन के करीब सीटें हैं, जो सौ से लेकर के पंदरा सो दो हजार के बीच में, ये अंतर से हार जीत ते हुई जहां 2018 में, अनराग, निश्चे तोर पहर हजार से हजार बोटर वाली ऐसी सीट रही हैं, जहां पर दस सीटों पर परभाव पड़ा है, डिएर्ज़ सो से लेके चार सो तक की ऐसी सीट रही हैं, चार हजार तक पर अगर अगर अंडर पांच-छायर के तक माने तो उसमें दस से बारा स शीटे रहें इनी सीटो को चिंधत किया ता बी जे पी ने इस चुनाओं में इस चुनाओं से कर्ष दक्रेबं़ 6 महीने पहले की इसी तमाम सीटे जिस पिर रूम सीटों पहले स्वें मीजा का पार चैना इसी तोर पर लॉजा़ में अधाशीहित ड़क हैं जिनको एक सो तीन करीवन ऐसे सीटी थी जहाँ पर उतारा गया था लेकिन इन सीटों पर बीजेपी ने विशेश ध्यान रखा था जहाँ पर क्लोज मारजिन था तमाम जो बड़े नेताओं की तमाम बड़े शत्रबों को जी रैली हुई वो इन ही सीटों के आस पास जिसमें से विंद की कम से कम चैसे साथ सीटे थी तीन से चार सीटे थी भलकि iis ऐसे खाएंगे कोई की तीस मेसे चॉबेस सीटे वहां पर थी गौाली रचंबल की चौटिस मेसे जहाँ पर चЛावेश कांगरेस को मिली थी इन से चैसे साथ सीटे यहाँ थी, माकोशर पर भी दिया प्रदान मंत्री आवास योजना की बात की गई, शाती सात महला जो गेम चेंजर उनकी योजना होती, उनकी भी बात की गई, क्योंकि जहांगी जहांगी हजार से भी कम बोट पड़े थे, वहांगी बीजेपी ने 2018 की गल्तियां उन्होंने 2023 आने आने तक सुधार ली थी, जह जहाँ पर हजार सीटों का फर्क पड़ा, वहाँ पर अगर आप देखेंगे तो प्रदान मंत्री आवास योजना के तहित, आवास सर्व सुलप कराए गए तमाम उने लाकों में, जहाँ पर लगा कि यहाँ पर बोटिंग परसेंटेज उनके फेवर में नहीं हुआ, इसके सा समीर जी, यह जो क्लोज मार्जिन वाली सीटें है, ज्यादा तर इन में से कॉंग्रेस जीती थी, शायर इसलिए बीजेपी को उमीद होगी इस बार की सुधार अगर होता है इन सीटों पर खास करके तो मार्जिन बढ़ाए जा सकता है इस सीटों को फोकस नहीं किया जो बहुत क्लोज मार्जिन से अारी है, भारती अन्ठा पार्टी नहीं से सिटों को केने नितिरुट करेगा, यह उमीदवार को ओगा, यह मुद्य क्या होंगे, यह रेलिया कोण होगी, यह कौन से विदायक इंचार जोंगे, बाहर से किस प प्रदेश का दखल नहीं था, मुझे लगा रहा है इन सीटों को अमी शान ने देखा और भुपे न्यादों ने इन 76 पे पूरा वाच रखा था, यह 230 सीटों का लगबग 30% होता है, भारते अंतर पार्टी का मानना था कि जो पिछली बार हम जीते हैं, वो उसका मारजिन बढ पूरी टार्गेट लेके चल रही थी, और उसे हिसाब से बहुत, आप देखिए, पदार मंतिरी मोधी ने जो रेली आज की दिया, जो मुद्दे उठाए, उसमें से 60 सीटे इसमें कवर हो रही है, तो मुझे और अमिशा खुद 50 सीटों में खुद होके आए, तो यह 76 यह करते हमता पार्टे के लिए बहुत इंपोर्टन्ट यहाँ